अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अगर पाकिस्तान में फॉर प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइजेस का जो लीगल फ्रेमवर्क है वो कंफ्यूजिंग है तो आप गलत फहमी में हैं। जितना कंफ्यूजिंग ये नॉट फॉर प्रॉफिट सेक्टर में है। There are so many laws, अगर आप मुख्तलिफ उनको कंसिडरेशंस गवर्नेंस के हिसाब से, रिपोर्टिंग के हिसाब से, फाइनेंसिंग के हिसाब से अगर आप मुख्तलिफ लॉज को जमा करना शुरू करें तो पाकिस्तान में नॉट फॉर प्रॉफिट सेक्टर के लिए कम अज़ कम दस और ज़्यादा से ज़्यादा चौदह पंद्रह कवानीन जो हैं वो मौजूद हैं। सोशल एंटरप्राइजेज़ जो हैं उनको कई चीज़ें देखना पड़ती हैं नॉट फॉर प्रॉफिट सेक्टर में। एक, अपने आप को चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन से अलग करना, ज़ाहिर है उसका मतलब है उनका जो गवर्नेंस है, उनकी जो मैनेजमेंट टीम, उनका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, उनके रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो अलग होंगे। फाइनेंसेस, सिर्फ डोनेशन से पैसे नहीं आने, उसमें अर्निंग है, उसमें एक्सेस रेवेन्यू है, उसमें हालांकि वो नॉट फॉर प्रॉफिट है लेकिन टैक्स के इश्यूज़ हो सकते हैं। और फिर रिपोर्टिंग, जहाँ से फाइनेंस आता है, जहाँ से फाइनेंसिंग होती है नॉट फॉर प्रॉफिट की, वहाँ पे ऑफ कोर्स रिपोर्टिंग और अकाउंटेबिलिटी जो है वो मैटर करती है। लेकिन कोई भी एक कॉम्प्रिहेंसिव लॉ मौजूद नहीं है जो नॉट फॉर प्रॉफिट सेक्टर में सोशल एंटरप्राइजेस की रजिस्ट्रेशन को गाइड या उसको रेगुलेट कर सके। बेसिकली ये सारी जो प्रोविजंस हैं जिनका मैं अभी ज़िक्र करूँगी वो नॉट फॉर प्रॉफिट सेक्टर्स जिसको एनजीओज़ कहते हैं उनके लिए ये टाइम टू टाइम लॉज जो हैं वो बनाए गए थे। और चूँकि कोई स्पेसिफिक सोशल एंटरप्राइज लॉ मौजूद नहीं है तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपने आप को जब नॉट फॉर प्रॉफिट के तौर पर रजिस्टर कराना चाहते हैं तो वो इन लॉज को यूज़ करते हैं। सबसे पॉपुलर ऑप्शन जो है वो ट्रस्ट है। ट्रस्ट एक्ट पंजाब का ट्वेंटी ट्वेंटी का और फेडरल एटीन एटी टू का ट्रस्ट एक्ट, जिसके मुताबिक एक पार्टी जिसको ट्रस्टर कहते हैं वो अपने एसेट्स, प्रॉपर्टी या अपने फाइनेंसेस, जो कुछ उसकी दौलत है, उसको एक दूसरी पार्टी जिसे ट्रस्टी कहते हैं उसके हवाले करती है कि ट्रस्टी जो हैं वो उन उस दौलत को, उन एसेट्स को या उन प्रॉपर्टीज़ को एक तीसरे ग्रुप के बेनिफिट के लिए इस्तेमाल कर सकें जिन्हें बेनिफिशरीज़ कहा जाता है।
पाकिस्तान में ट्रस्ट बेहद आम है। आप अपने इर्द गिर्द अगर नज़र दौड़ाएं तो आपको बहुत सारे ट्रस्ट मिलेंगे। उसमें एजुकेशनल ट्रस्ट हैं, जहां किसी फैमिली ने अपनी प्रॉपर्टी या उससे आने वाली इनकम जो है वो किसी स्कूल के लिए वक्फ़ कर दी हो, या कोई ऐसा इंडिविजुअल चैरिटेबल पर्सन जिसने अपने एसेट्स को हेल्थ सेक्टर में किसी हॉस्पिटल को चलाने के लिए, किसी डिस्पेंसरी को चलाने के लिए वक्फ़ कर दिया हो, या कोई ऐसी एथनिक माइनॉरिटी या कोई कम्युनिटी है जो कि बहुत स्मॉलर है, मेन स्ट्रीम कम्युनिटी से अलग है, तो उसमें अगर किसी के पास कोई एसेट्स हैं तो उन्होंने उसको अपनी कम्युनिटी की वेलफेयर के लिए ट्रस्ट बना दिया हो। ट्रस्ट एक्ट के तहत जो सोशल एंटरप्राइजेस रजिस्टर होते हैं उनके पास कुछ एसेट्स होते हैं, उनके पास कोई प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनकी इनकम आती है और उसको वो कम्युनिटी या कि कम्युनिटी के किसी ख़ास ग्रुप या लार्जर Society के बेनिफिट के लिए यूज़ करते हैं। ट्रस्ट उस वक्त तक कायम रहता है जब तक कि या तो ट्रस्टर ने जो पीरियड स्पेसिफाई किया हो या फिर जब तक उस पर्पस के लिए सोशल एंटरप्राइज को यूज़ किया जाए जो कि ट्रस्टर ने आइडेंटिफाई किया था कि मेरी प्रॉपर्टी या मेरी वेल्थ जो है वो सिर्फ हेल्थ के लिए यूज़ होगी, एजुकेशन के लिए यूज़ होगी, मेरी एक्सटेंडेड फैमिली या मेरे कबीले के लिए यूज़ होगी। तो अगर उसके अलावा उस प्रॉपर्टी या एसेट को इस्तेमाल करने की कोशिश की जाए तो ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है। It means कि सोशल एंटरप्राइज जो है वो अपने आप को बतौर ट्रस्ट मज़ीद आइडेंटिफाई नहीं कर सकता। दूसरी ऑप्शन जो सोशल एंटरप्राइजेस को पाकिस्तान में अवेलेबल है एज not for profit, वो है सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत। सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के मुताबिक जब दो या दो से ज़्यादा लोग किसी चैरिटेबल पर्पस के लिए अपने आप को एज अ Society रजिस्टर करवाते हैं और वो एट the cost अपने आप को ऑपरेशनलाइज रखते हैं, मतलब उनकी जो कॉस्ट है ऑपरेशंस की वो ख़ुद उसको मेंटेन करते हैं, उसमें कोई प्रॉफिट का एलिमेंट नहीं है, उसमें कोई एक्सेस रेवेन्यू का एलिमेंट नहीं है। जो भी डोनेशंस या सोर्सेज ऑफ इनकम हैं उनसे जो भी फाइनेंसेस आते हैं वो ऑपरेशनल कॉस्ट मिनिमम प्लस जो बेनिफिट जाना है टारगेट ग्रुप को या बेनिफिशरीज़ को, उसके लिए इस्तेमाल होते हैं। सोसाइटीज़ जो हैं वो एन जी ओज़ के लिए स्पेशली अट्रैक्टिव हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल एकेडमिक और इंटेलेक्चुअल पर्पसेस के लिए, आर्टिस्टिक पर्पसेस के लिए। लेकिन जब आप सोशल एंटरप्राइज़ की बात करते हैं जहाँ कोई प्रोडक्ट या सर्विस बना के दी जानी है किसी को, वहाँ पर थोड़े से एक ये कंफर्टेबल इतना रजिस्ट्रेशन सोर्स नहीं है।
Social enterprises not for profit sector में अपने आप को कंपनीज एक्ट की क्लॉज 42 के तहत as not for profit register करा सकते हैं। ये वही कंपनीज एक्ट है जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और पब्लिक लिमिटेड कंपनी को रजिस्टर कराने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन उसका क्लॉज 42 जो है वो प्रोवाइड करता है कि कोई नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, कोई एंटिटी, कोई बिजनेस अपने आप को एक नॉट फॉर प्रॉफिट एंटिटी के तौर पे, ख़ास तौर पर सोशल एंटरप्राइजेस अपने आप को नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी के तौर पर रजिस्टर कर सकते हैं। उससे उनकी टैक्सेशन की जो लाइबिलिटीज़ हैं वो एडजस्ट हो जाती हैं। ये वो लॉ है या ये वो प्रोविज़न है क्लॉज 42 जिसको फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और जो टैक्स का हमारा ऑर्डिनेंस है 2000 का, वो भी एक्नॉलेज और रिकग्नाइज़ करता है। और अमूमन जो बड़ी बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स हैं वो अपनी कारपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को परफॉर्म करने के लिए या उनकी जो नॉट फॉर प्रॉफिट सब्सिडरीज़ हैं उनके डिक्लेरेशन के लिए इस एक्ट को, इस क्लॉज को इस्तेमाल करते हुए सोशल एंटरप्राइज को रजिस्टर कराते हैं। इसके अलावा भी कई लॉज हैं छोटे मोटे जिनमें आ, कुछ प्रोविजंस ऐसी मौजूद हैं जिनके तहत सोशल एंटरप्राइजेस अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं। लेकिन मसला क्या है कि जो रजिस्ट्रेशन है वो अपने साथ गवर्नेंस की, फाइनेंसिंग की, रिपोर्टिंग की लाइबिलिटीज़ लाती है और अमूमन सोशल एंटरप्राइजेस जो हैं ख़ास तौर पर स्टार्टअप की स्टेज पर अभी इतने ट्रेंड या क्वालिफाइड या उनके यहाँ वो एक्सपर्टीज़ नहीं होती कि वो इन चीज़ों को जो है उसमें बहुत सारा टाइम, एनर्जी और रिसोर्सेज इन्वेस्ट कर सकें। इसलिए पाकिस्तान में not for profit social enterprises निस्बतन कम है। Thank you.